जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार फेसबुक पेज में। नवरात्र में हम सभी सुनते हैं कि विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान होते हैं। उनमें चंडी पाठ होता है, नवचंडी पाठ होता है, संपुट पाठ होता है। तो इन सब में क्या भिन्नता है, तो इसे आज के वीडियो में हम पहले समझ लेते हैं। सर्वप्रथम आप दुर्गा सप्तशती जी को जब देखेंगे तो इसमें कहा जाता है, ऐसा वर्णन है शास्त्रों में कि जो तेरह प्रमुख अध्याय हैं उनको छह अंग के साथ पाठ किया जाता है। वह छह अंग प्रमुख रूप से हैं कवच, अर्गला, कीलक, फिर बाद के तीनों रहस्य, ये प्रमुख होते हैं। उनके साथ साथ में रात्रि सूक्तम आदि, अथर्वशीर्षम, सप्तशती न्यास, नवार्ण विधि, ये सब कुछ किया जाता है। और तेरहवें अध्याय के बाद भी देवी सूक्तम आदि का पाठ, तब रहस्य पाठ आदि होती है। तो यह जो पूरा मूल पाठ है, इसमें भी पहले अध्याय से पहले नवार्ण मंत्र का जाप, एक माला, ग्यारह माला यथाविधि या नौ माला किया जाता है। और तेरहवें अध्याय के बाद भी नवार्ण मंत्र का जाप होता है, यानी प्रमुखता से नवार्ण मंत्र से संपुट होकर के होता है। तो यह जो पूरा विधि है, इसे हम चंडी चरित्र, दुर्गा सप्तशती पाठ, चंडी पाठ आदि कहते हैं। यह मूल पाठ है, यह एक पाठ हुआ। यह पूरी विधि जब नौ दिन पर्यंत होती है, यानी प्रतिपदा से लेकर के नौमी तक नौ दिन का, तो इसे नवचंडिका कहा जाता है। यह नवचंडी की विधि होगी जो एक साधक के द्वारा किया जा रहा है। इसी को जब संपुट करके पाठ किया जाता है, संपुट पाठ अब कैसे होगा, तो जो सबसे प्रचलित मंत्र है संपुट के लिए वह बारहवें अध्याय का तेरहवां श्लोक है, जिसमें कि भगवती यह कह रही हैं कि जो कोई भी मेरा पाठ पूजा करेगा उसके हर कष्ट को मैं दूर करूंगी और धन धान से परिपूर्ण कर दूंगी। तो यह मंत्र है सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धान श्रुतान्वितः मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। यह बारहवें अध्याय का तेरहवां मंत्र है, इससे प्रमुखता से संपुट होता है। ऐसे ही किसी भी मंत्र से संपुट किया जा सकता है पूरे सप्तशती को। पूरा सप्तशती का अर्थ हो गया कि जो यह तेरहों अध्याय है, इन तेरह अध्याय में जो सात सौ श्लोक है उनका संपुट लगाया जाएगा। उन, उन हर मंत्रों में, हर श्लोक में संपुट लगेगा। संपुट की विधि पहले ही चैनल पर बता चुके हैं, यहाँ एक उदाहरण के लिए बता देते हैं। प्रमुखता से जब अनुष्ठान आदि होते हैं नवरात्र में, तो इन्हीं मंत्र से हम लोग संपुट लगाते हैं, या जो भी यजमान मुख्य ब्राह्मण होते हैं, कहीं भी अनुष्ठान होता है तो इसी का संपुट लगाया जाता है। यह मुख्य संपुट मंत्र है, अन्य भी मंत्रों से लगते हैं। उदाहरण के लिए जैसे मान लीजिए कि प्रथम अध्याय का प्रथम मंत्र जो है उसे ले लेते हैं। तो प्रथम मंत्र ध्यान आदि के बाद से प्रथम मंत्र यह नहीं है, प्रथम मंत्र है यह, ठीक है, मार्कंडे उवाच। तो इससे पहले जो है वह संपुट मंत्र लगेगा, सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धन श्रुतान्वितः मनुष्य मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। फिर जो है बोलेंगे सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धन श्रुतान्वितः मनुष्य मत प्रसादेन भविष्यति न संशय, और तब जाकर के होगा मार्कंडे उवाच। फिर बोलेंगे सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धन श्रुतान्वितः मनुष्य मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। यह पहले मंत्र का, यह पहला श्लोक जो है इसका संपुट पूर्ण हुआ। अब दूसरा जो मंत्र है इस, इस श्लोक का संपुट करने के लिए पुनः संपुट मंत्र पढ़ेंगे, सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धन श्रुतान्वितः मनुष्य मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। फिर यह पहला श्लोक पढ़ेंगे, तब जाकर के पुनः जो है हम संपुट मंत्र पढ़ेंगे।
तीसरे श्लोक से पहले फिर से संपुट मंत्र, ऐसे करके पूरा चलेगा। तो लगभग इसमें 2100 मंत्र हो जाते हैं। मूल पाठ में 700 मंत्र था, उसका तीन गुना अधिक हो जाता है पाठ संपुट मंत्र से। इसे हम संपुट पाठ कहते हैं। तो यह संपुट पाठ की विधि मूल से तीन गुना अधिक पाठ इसमें होता है हर दिन में, और इसकी महत्ता अधिक है। जो भी काम्य मंत्र होते हैं उनसे उनका संपुट कराया जाता है। हम एक मंत्र बताएं केवल सर्वबाधा मुक्त। मान लीजिए कि किसी का यहाँ संपुट मंत्र की कुछ कुछ संपुट मंत्र यहाँ दिए गए हैं। जैसे उदाहरण के लिए मान लेते हैं विपत्ति नाश के लिए हम मंत्र है, तो इस मंत्र से पूरे 700 श्लोकों में संपुट लगेगा और वह फिर 2100 मंत्र 2100 श्लोक का श्लोकों का पाठ होगा। तो इस तरीके से संपुट पाठ होता है। जहाँ मूल पाठ करने में लगभग साढ़े तीन चार घंटा तक लग सकता है, वहीं संपुट पाठ जब होता है तो क्षमता अनुसार और कितनी तीव्रता है, किस प्रकार से पाठ कर रहे हैं, तदनुसार जो है छः घंटे सात घंटे या कुछ लोग चार चार घंटे में जिनका बहुत अच्छा अभ्यास होता है, बहुत अच्छे से उच्चारण कर लेते हैं, वो चार चार घंटे में भी या पाँच घंटे में एक एक संपुट पाठ कर देते हैं। तो इस प्रकार से यह एक विधि है संपुट की। फिर बटुक भैरव जी के जो आपदा उदाहरण स्रोत आदि हैं और उनके कुछ विशिष्ट मंत्र हैं, उनसे भी संपुट लगाया जाता है। बाहर के भी मंत्रों का संपुट सब सप्तशती में लगता है और साथ ही कुछ कुछ अध्यायों के बीच में या हर जो तीन चरित्र हैं आपके, प्रथम अध्याय के पश्चात एक चरित्र प्रथम चरित्र पूर्ण हो जाता है, ठीक है, और उसके पश्चात जो है मध्यम चरित्र दूसरे अध्याय से शुरू हो जाता है और पंचम अध्याय से जो है उत्तम चरित्र शुरू होता है। तो इस प्रकार से प्रत्येक अध्याय के प्रत्येक चरित्र के आदि और अंत में भी संपुट लगता है, उसे भी उस वो भी एक प्रमुख संपुट है। तो उसमें अलग अलग मंत्रों से, विशेष करके बटुक महाराज के मंत्रों से, बटुक भैरव जी के मंत्रों से जो है संपुट लगाया जाता है। तो इस प्रकार से संपुट की अनेक विधि है। हाँ, यहाँ पर केवल दो तीन विधियों के बारे में चर्चा की गई है। तो यह पाठ भेद है, अनेक सप्तशती में अनेक भेद मिलते हैं आपको। ये प्रमुखता से प्रयोग किए जाने वाले दो तीन भेद आपको बताए गए हैं, मूल पाठ संपुट पाठ की दो विधि। तो इन्हीं विधियों का प्रयोग जो है किया जाता है। आशा करते हैं कि इस विषय से आप सभी को लाभ मिलेगा। जय मां विंध्यवासिनी।